एक समय की बात है, एक बड़े जंगल में कई प्राणी रहते थे। जैसे गिलहरियों से लेकर सुंदर हिरण जैसी विविध प्राणियाँ थीं और सभी एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते थे। फिर एक क्रूर शेर आ गया। वह शेर बड़ा खतरनाक था। उसकी इच्छा थी कि वह जंगल के सभी अन्य प्राणियों को खा जाए, यहाँ तक कि जब उसे भूख नहीं थी। उसकी शक्ति और उसके भय के कारण जंगल के प्राणियाँ गायब होने लगे। तो प्राणियों ने एक चतुर योजना बनाई। उन्होंने शेर के पास जाकर कहा, शेर जी, अगर आप अपने गुहा में रहेंगे तो हम आपके लिए हर दिन एक प्राणी लाएँगे जिसे आप खा सकते हैं। इस तरह आपको हमें शिकार करने की आवश्यकता नहीं होगी। शेर सहमत हुआ क्योंकि उसके लिए यह काफी आसान था। हर दिन किसी की बारी आती थी जो शेर का भोजन बनता था। और आज एक छोटे से खरगोश की बारी थी कि वो शेर का भोजन बनेगा। खरगोश डरा हुआ था, लेकिन खरगोश बहुत चतुर था। सुबह शेर के पास जाने की बजाय उसने दोपहर तक इंतजार किया। वो धीरे धीरे शेर के गुहा की ओर बढ़ा। अंत में सूर्यास्त के समय जब वह पहुँचा, सिंह बहुत भूखा और गुस्से में था।
तुम देर से क्यों आए हो और मेरा एक छोटे से खरगोश से क्या होगा? एक खरगोश मेरा पेट भर नहीं सकता।
ओ महान शेर, हम शुरुआत में छह खरगोश थे, लेकिन यहाँ आने के बाद एक बड़े शेर ने पाँच को खा लिया। मैंने उससे कहा कि हमें पहले ही आपके रूप में महान राजा मिला है, इसलिए उसने मुझे जाने दिया। उसने बोला कि वो नया राजा है और आपको जंगल छोड़ना होगा, वरना वो आपको मार देगा।
मुझे उस दूसरे शेर के गुहा ले जाओ। मैं उसे दिखा दूँगा कि कौन है असली राजा।
तो खरगोश शेर को एक गहरे कुआँ में ले गया जिसमें पानी भरा हुआ था। कुआँ के पास खड़े होकर खरगोश ने अंदर की ओर इशारा करते हुए कहा,
वो इस कुएँ के नीचे के बड़े गुफा में रहता है, वो देखो, वहाँ है वो शेर।
जब शेर ने कुआँ में झाँक के देखा, उसे अपना प्रतिबिंब दिखा। उसने समझा कि यह कोई और शेर है और वो अपने क्रोध से गरजा। गरजने की आवाज वापस आई, जिससे शेर को लगा कि कोई दूसरा शेर सच में है जो उसको चुनौती दे रहा है। बिना सोचे समझे शेर कुआँ में कूदा। क्योंकि कुआँ गहरा था, वो वापस बाहर नहीं चढ़ सका। खरगोश भाग गया, छोड़कर शेर को कुएँ में फंसा, जो अपनी ही प्रतिबिंब से धोखा खा गया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि चतुराई और बुद्धिमत्ता से हम सबसे मुश्किल चुनौतियों को भी पार कर सकते हैं।